हेलो फ्रेंड्स, इस से दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे diwali फायरवर्क्स टेस्ट 2023 के पार्ट 38 में। अगर आपने अभी तक पार्ट 1 से लेकर 37 नहीं देखा है तो ज़रूर चेकआउट करना और खूब सारी पढ़ाओ की वीडियोस के लिए भी हमारे चैनल को विजिट कीजिए जिसका नाम है नीचे गणेश बारोवालिया। चलिए आज की वीडियो को हम स्टार्ट करें और ये सारे क्रैकर टेस्ट करें, तो एंड तक ज़रूर देखना। वीडियो शुरू होने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, नीचे लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे टैप कर दीजिए। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट आइटम हमारे पास है कुछ इस प्रकार का मर्क्यूरी का गोल्डन रेन ग्रीन crackers के आइटम है। 3 पीस आते हैं एक बॉक्स के अंदर। MRP 670, 200 का बॉक्स पड़ता है ये होलसेल में, रिटेल में 250 का। एक पीस कुछ इस प्रकार का यहाँ से इसे चलाना होगा फुलझड़ी से। देखते हैं इसका गोल्डन रेन इफेक्ट कैसा है। चलिए इस पटाखे को चलाकर देखें। नेक्स्ट है हमारे पास मैजिकल टॉर्च मर्क्यूरी की। इसकी MRP की बात करें तो लिखी है 800, 400 का पड़ जाता है रिटेल में और 300 का होलसेल में बॉक्स। काफ़ी अमेजिंग, अंदर कुछ इस प्रकार के हमें 2 पीस देखने को मिलते हैं और ये काफ़ी अच्छी क्रैकलिंग करते हैं। साइज़ देखिए दोस्तों, ड्यूरेशन भी अच्छी रहती है। यहाँ पर इसे चलाया जाता है, इसे हाथ में ना पकड़े दोस्तों, सारे पटाखों को केयरफुली चलाएं। इसे भी हम गमले में या सामने रखकर चलाते हैं, वर्टिकली रखकर चलाया जाता है इसे। चलिए इस पटाखे को भी टेस्ट करें। नेक्स्ट हमारे पास शालीमार के सुपर बुलेट फ्लैश। इसकी MRP की बात करें तो ये लिखी है, शायद नहीं लिखी है। हमें बॉक्स 100 का देखने को मिल जाता है रिटेल में, होलसेल में 90 का। अंदर कुछ इस प्रकार के बुलेट क्रैकर से देखते हैं इनकी आवाज़ कितनी ज़ोरदार रहती है, इन्हें चलाएं। नेक्स्ट है हमारे पास है रत्नास के मुंबई इंडियन स्काई शॉट। 2 पीस, एक वहाँ पर और एक यहाँ पर। MRP 840, 100 का मिल जाता है ये आसानी से। एक बॉक्स में एक पीस आता है। रिटेल प्राइस रहता है इसका 120। देखते हैं इसे खोलकर। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का डिस्प्ले बना है और ये टेप से बंद है। इसे हटाता हूँ मैं, आपको दिखाता हूँ। तो टेप हमने हटा दी है। देखते हैं अंदर का शेल कितना बड़ा है। तो कुछ इस प्रकार का शेल देखने को मिलता है। फ्यूज़ यहाँ पर है, बेस और टॉप पार्ट अच्छा है और 1-2 इंच का लग रहा है ये, और पन्नी काफ़ी अच्छी चढ़ाई है इन्होंने। चलिए इसे टेस्ट करें।
नेक्स्ट है मर्क्यूरी का गोल्ड स्पिनर्स। अनार चलता है, अंदर चक्रियां निकलती हैं और फिर वो ज़मीन पर घूमती है। ग्रीन crackers में आता है। 5 पीस एक बॉक्स में, MRP लिखी है इसकी 1200, 400 का बॉक्स पड़ जाता है रिटेल में, होलसेल में 300 का। एक पीस कुछ इस प्रकार का काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी और फ्यूज़ देखने को मिलता है, देखते से चलाकर। नेक्स्ट कुछ इस प्रकार की 1K लड़िया यानी कि 100 वाला है। MRP लिखी है 299, 50 का मिल जाता है होलसेल में, रिटेल में 80 का। देखते हैं इसे खोलकर कैसा है अंदर से। जल्दी से इसे हटाता हूँ मैं और आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए कुछ इस प्रकार की लड़ी है, इसे चलाकर देखते हैं कैसी चलती है ये। नेक्स्ट है मर्क्यूरी का सायरन, 3 पीस का बॉक्स है, ग्रीन crackers में आता है। MRP की बात करें तो लिखी है यहाँ पर 1300, 400 का बॉक्स मिल जाता है ये रिटेल में और होलसेल में 300 का। स्टैंड भी है, साथ ही साथ यहाँ पर कुछ इस प्रकार के हमारे सायरन है, छोटी छोटी यहाँ पर होल्स हैं जिससे सीटी की आवाज़ आती है, अच्छे से टिक जाता है बेस में, फ्यूज़ अच्छी क्वालिटी का है, इसे चला कर देखते हैं। नेक्स्ट है मर्क्यूरी की जूम व्हील। इतने बड़े बॉक्स में केवल 3 पीस आते हैं। ग्रीन crackers में 570 MRP, 200 का बॉक्स मिल जाता है रिटेल में, होलसेल में 150 का। इतने बड़े साइज़ की 3 चक्रियां हैं इसके अंदर। एक पीस देखे दोस्तों तो कुछ इस प्रकार का है, 4 बार घूमी गई, देखते कैसे चलती है ये जूम व्हील। वीडियो को एंड तक जरूर देखना और लाइक ज़रूर करना। चलिए इसे टेस्ट करें। नेक्स्ट है संतोष के 7 शॉट कलर, MRP लिखी है इसकी 660, सिर्फ 90 का मिल जाता है होलसेल में, रिटेल में 120 का। 5 पीस 7 शॉट कलर के हैं, एक पीस कुछ इस प्रकार का है। देखते कैसा चलता है, इसे चलाते हैं।
नेक्स्ट है हमारे पास है श्री हरि के can fountains. MRP की बात करें तो 1000 लिखी है, 200 का हमें एक पीस मिल जाता है। काफ़ी यूनिक टाइप के ये क्रैकर हैं। यहाँ से ये कैन अगर ऐसे करके करें तो ये देखिए अंदर इसके फ्लावर पॉट है कुछ इस प्रकार का। इसे चलाकर देखते हैं कैसा चलता है। चलिए इसे टेस्ट करें। नेक्स्ट है मर्क्यूरी का स्काई स्क्रेपर बटरफ्लाई है ये। 650 लिखी है पर बॉक्स MRP। इसे खोलते हैं। दो बॉक्स हैं हमारे पास। होलसेल पैकेजिंग में हमें पर बॉक्स कॉस्ट पड़ी 200 रुपीज़, रिटेल प्राइस 250। 5 पीस आते हैं। काफ़ी हाई क्वालिटी का बॉक्स है जैसा कि आप देख सकते हैं। इसे टेप को हटाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। टेप हमने हटा दी है। अंदर से कुछ इस प्रकार के 5 पीसेज हैं। एक पीस क्लोजअप में कुछ ऐसा है। देखते हैं आकाश में कितनी ऊपर जाता है ये ड्रोन। चलिए इस हेलीकॉप्टर को टेस्ट करें। नेक्स्ट है litre star flower pot Chunmun brand का। 10 पीस मटका नार आते हैं इस बॉक्स के अंदर ग्रीन crackers में। MRP लिखिए 1520, 400 का ये बॉक्स पड़ता है रिटेल में। होलसेल में 330 का। एक पीस देखिए कुछ इस प्रकार का है, रेड और गोल्डन में। देखते हैं रेड वाला चलाकर कैसा चलता है। इस मटका नार को चलिए टेस्ट करें। नेक्स्ट है बिजली क्रैकर 100 पीस ग्रीन crackers में। MRP की बात करें लिखिए 300, पर पैकेट कॉस्ट पड़ती है 40 rupees in wholesale, retail 50 rupees. 100 piece आते हैं इसके अंदर बुलेट क्रैकर कुछ इस प्रकार के। देखते इन्हें चलाकर, चलिए इन्हें टेस्ट करें।
नेक्स्ट है कॉक ब्रांड के फ्लावर पॉट स्पेशल। MRP लिखी है इसकी 578, 50% ऑफ यानी कि लगभग 260 का मुझे ये बॉक्स पड़ा। होलसेल में 70% ऑफ तक भी मिल जाता है। कुछ इस प्रकार के अंदर अनार हैं। एक पीस काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, देखते कैसा इफेक्ट रहता है और ड्यूरेशन कितनी रहती है। चलिए इस अनार को टेस्ट करें। नेक्स्ट है हमारे पास गंगा जमुना अनार चलता है, जोरदार क्रैकर की आवाज़ होती है। उसके बाद मरकुरी का है, ग्रीन क्रैकर के आइटम है, 5 पीस आते हैं, 350 MRP लिखी और 80 का बॉक्स पड़ जाता है। रिटेल में पड़ता है 100 का। कुछ इस प्रकार का एक पीस है, देखते इसे चलाकर कैसा चलता है ये। नेक्स्ट है मरकुरी का twinkling star deluxe. Green crackers में MRP लिखी है 400, अंदर आते हैं 10 पीस। कुछ इस प्रकार के ट्विंकलिंग स्टार के एक पीस का साइज़ काफ़ी अच्छा है, देखते ड्यूरेशन कितनी रहती है। चलिए इसे टेस्ट करें। नेक्स्ट है हमारे पास मरकुरी का कलर जेली, ग्रीन क्रैकर के आइटम 1500 MRP, box की कॉस्ट 450 रिटेल में, होलसेल में 350। कुछ इस प्रकार का एक पीस है, फ्यूज़ अच्छी क्वालिटी का, बेस और टॉप पार्ट पन्नी पैक्ड है। देखते हैं कलर जेली कैसा रहता है आसमान में, डिफरेंट होंगे सबके इफेक्ट। चलिए इन्हें टेस्ट करें। नेक्स्ट है हमारे पास कॉक ब्रांड की ग्राउंड चक्कर 70 सेंटीमीटर ग्रीन क्रैकर के आइटम। ये इस साल की पैकेजिंग है और यहाँ पर MRP की बात करें 605 रुपीज़ लिखी है। 50% ऑफ यानी कि 300 का मिल जाता है ये रिटेल में और 70% ऑफ होलसेल में। अंदर कुछ इस प्रकार की चक्रियाँ हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी है और बहुत ही लंबी देर चलेगी मेरे हिसाब से। देखते हैं इसे चलाकर कैसी चलती है ये ग्राउंड चक्कर।
नेक्स्ट है हमारे पास है कॉक ब्रांड की 30 सेंटीमीटर फुलझड़ी ग्रीन क्रैकर के आइटम। एक बॉक्स में 5 पीस आते हैं। MRP की बात करें तो यहाँ पर होलसेल MRP लिखी है 346। ये भी 50% ऑफ यानी कि 150 के दो बॉक्स आसानी से मिल जाएंगे आपको। इंडिविजुअल MRP 173 की है। देखते हैं इसे खोलकर कैसे हैं ये अंदर से फुलझड़ी और इसकी ड्यूरेशन कितनी रहती है वो भी टेस्ट करके देखेंगे। तो यहाँ पर ये वाला बॉक्स खोलते हैं तो ये निकल आया है। कुछ इस प्रकार का है ये बॉक्स और अंदर फुलझड़ी हमारी कुछ इस प्रकार की है। हमने ऐसा इसी 15 सेंटीमीटर वाली भी टेस्ट किए हैं हमारे स्टैश 22 में। देखते हैं इस वाली को चलाकर इसकी ड्यूरेशन कितनी रहती है। चलिए इस फुलझड़ी को टेस्ट करें। सो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो देखने में काफ़ी मजा आएगा। लाइक करना इस वीडियो को, कमेंट करना आप आगे क्या देखना चाहते हैं, शेयर जरूर करना दोस्तों इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, ताकि वो भी पटाखों की वीडियोस को एंजॉय कर सकें। और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे टैप कर देना। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में।
इस वीडियो को नीचे शेयर बटन दबाकर अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए किसी भी सोशल मीडिया साइट पे, ताकि वो भी इस वीडियो का मजा ले सकें।